कैसी रहेगी ग्रहों की चाल, कैसा रहेगा राशियों का हाल, जानेंगे आज, नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंकिता पाल, स्वागत है आप सभी का द्यानिक राशी पल में, तो चलिए बिना देरी किये शुरुआत करते हैं आज के सबसे पहले राशी की, आज की पहली रा किसी बात को लेकर तनाव भी मिल सकता है, अगली राशी है ब्रशब राशी, ब्रशब राशी वाले आज का दिन आपके लिए बहुत जादा व्यस्त रहने वाला है, नौकरी में हैं तो आज आपको कोई नया काम सोपा ज़ा सकता है, जिसके लिए आपको किसी साहती के सहयो की जरूरत बढ़ सकती है, आज विवास से जितना हो सके उतना दूर रहें, अगली राशी है मिथुन राशी, मिथुन राशी आज लंबे समय से रुके हुए काम आप असानी से पूरे कर पाएंगे, पैसों से जुड़े बड़े पैसले सोर समझ कर ले, खोट के मामलों में आज आपको सफलता मिलेगी, धैरी रखे, आज आपको कड़ी महनत का फल जरूर मिलेगा, अगली राशी है करक राशी, करक राशी वालों आज परिवार के लोग, आज की भापनाओं का सम्मान करेंगे, आर्थिक मामलों में आज का दिन शुब भी रहेगा, व्यपार से ज चात्रों को आज अपनी महनत का फल भी मिलेगा, धार्मित मामलों में आज आपका मन भी लगेगा, सिंग राशी वालों आज कुछ मानसिक चिंताएं आपको घेड सकती है, आज नई योजनाओं का क्रियानवन करने का सही समय भी है, विद्यार्थियों को कड़ी महनत करनी चाहिए, आज का आपका जो स्वात है, उसे लेका थोड़ा चिंतित भी हो सकते हैं, अगली राशी है कन्या राशी, कन्या राशी आज घर के किसी काम को पूरा करने में आपको बड़ों की राय की जरुरत पड़ेगी, छात्रों के लिए आज का दिन काफी शुप है, नौक परिवार का सयोग भी मिलता नजर आ रहा, अगली राशी है व्रश्चिक राशी, व्रश्चिक राशी वाले आज का दिन आपके लिए परिशानियों से भरा रहने वाला है, आज संतान से कोई निराचा जनक समचार सुनने को मिलेगा, अगर कोई कानूनी मामला चल रहा तो आज उसमें आपको लाब जरूर मिलेगा, अगली राशी है धनू राशी, धनू राशी आज के दिन आपके लिए बहतर रहने वाला है, आज आज आपके जिम्मेदारियां बढ़ेंगी फिजून खर्चे पर नियंसर दिन होगा, आज किसी धार्मी कारिकरम में भी आप जा सकते हैं, तो ही अगली राशी है मकर राशी, मकर राशी आज आपको वैपार में लाव होता नजर आ रहा, उत्साहा के साथ काम करेंगे, आज आज आपको भागे से जादा कर्म पर धरोसा करना चाहिए, किसी भी तरह की सट्टे बाजी आजी से दूर रहे, जीवन साती से म अच्छा रहेगा, आज की सबसे अंतिम राशी है मीन राशी, मीन राशी आज आर्थिक के सिपी में बड़ी बदलाव की सभाबना है, जीवन साती का भरपूर सैयोग मिलेगा, कोई शुक समाचार भी मिलने से घर में खुशी का मोहल रहेगा, आज समाज में आपका मान सम् सब्सक्राइब जरूर करें